तो वुमेन आईपीएल का मैच नंबर 18 खेला जाएगा UP women versus Gujarat women के बीच में। इस मैच के लिए क्या आप रखोगे स्मॉल लीग की best team prediction, grand league में क्या कॉम्बिनेशन बनाओगे, ट्रंप पिक कौन कौन से प्लेयर होने वाली है इस मैच में, सारा कुछ बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेना। इस वीडियो में आपको इस मैच के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूं, तो देखना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आने वाले टाइम में काफ़ी बड़े मैचेज आने वाले हैं, सबकी मैच एनालिसिस यहाँ पर आपको मिलने वाली है। दोनों टीम की बात कर ले रिसेंट परफॉर्मेंस की, तो पॉइंट टेबल के दो आ, सबसे बॉटम लेवल पर जो दो टीम है उसके बीच ये मैच होने वाला है। पॉइंट टेबल पर यूपी वुमेन आपको फोर्थ पोजीशन पर है, जिन्होंने अभी तक सात मैच में से तीन में विन है और चार में लॉस है। वहीं पर अगर हम गुजरात की बात करें तो टोटल उन्होंने खेले हैं छः मैच, जिसमें से आपको सिर्फ एक में विन है, पाँच में लॉस है। ऑन पेपर और रिसेंट परफॉर्मेंस के हिसाब से यूपी वुमेन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे लग रही है। तो पहला जो टीम कॉम्बिनेशन मैं बनाने वाला हूँ वो होगी स्मॉल लीग की टीम की, जो कि DREAM11 पर आप खेल सकते हो, जिस टीम से फोर मेंबर, थ्री मेंबर और हेड टू हेड में। तो पहला जो टीम कॉम्बिनेशन है उसमें आप विकेट कीपर सेक्शन में किसको किसको पिक करोगे, तो दो नाम आ रहा है, दोनों बड़ा नाम है, एलिसा हेली और बेथ मूनी का। दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक होंगे। दोनों का रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ा है, चाहे वो बेथ मूनी हो चाहे एलिसा हेली हो, दोनों में से किसी को ड्रॉप नहीं करना है। बैटिंग में एल वोल्वार्ट, इसके बाद आपको डी हेमलता, जो पिछले मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने किया था, किसके अगेंस्ट में, मुंबई इंडियन वुमेन के अगेंस्ट में काफ़ी अच्छा रन बनाया, ओपन आई थी पिछले मैच में आपको डी हेमलता बैटिंग करने के लिए, और अच्छी परफॉर्मेंस रही थी पिछले मैच में। एक बार मैं देख लेता हूँ, सॉरी वन डाउन आई थी बैटिंग करने के लिए डी हेमलता, और अच्छी परफॉर्मेंस रही थी मुंबई इंडियन के अगेंस्ट में। तो डी हेमलता और एल वोल्वार्ट दोनों आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है। ऑलराउंडर की बात करें तो यूपी की तरफ से जी हैरिस, इनिशियल कुछ मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस, इसके बाद थोड़ा सा परफॉर्मेंस में गैप देखने को मिला, लेकिन लास्ट मैच दिल्ली वुमेन के अगेंस्ट में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही थी। तो जी हैरिस आपको safe captain vice captain choice आप रख सकते हो स्मॉल लीग के लिए। आगे मैं बताने वाला हूँ कौन सी प्लेयर जो है इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन के सही चॉइसेस हो सकते हैं। दूसरा प्लेयर टी मैकग्राथ, पिछला मैच फ्लॉप, पिछले कुछ मैचों से खेल नहीं रही थी, लगातार तीन मैच मिस किया था। पहला मैच में अच्छा परफॉर्मेंस, इसके बाद दो मैच फ्लॉप, इसके बाद तीन मैच खेलने के लिए मौका नहीं मिला। और लास्ट मैच जो था मुंबई इंडियंस के अगेंस्ट में, सॉरी दिल्ली कैपिटल के अगेंस्ट में, वहाँ भी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला। लेकिन आप इस प्लेयर को एज ए ट्रम्प पिक ले सकते हो अपनी टीम में, काफ़ी बड़े लेवल की प्लेयर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। और ये बॉलिंग भी आपको लगभग तीन से चार ओवर जरूर करेंगे इस मैच के अंदर टीम मैकग्राथ, तो ये ध्यान में रखना। गार्डनर की बात करें, सेफेस्ट कैप्टन चॉइस इसको दे सकते हो स्मॉल लीग में, लेकिन मैं इसके साथ नहीं जाने वाला हूँ। आगे बताऊँगा किसको आप कैप्टन किसको वीसी बनाओगे। ए गार्डनर की बात करें तो रिसेंट परफॉर्मेंस आपको सही लग रहा है, हर एक मैच में परफॉर्मेंस करते हुए आ रही है, ऐसा नहीं कि किसी मैच में फ्लॉप हुई हो, हर एक मैच में परफॉर्मेंस है, तो Gardner must pick. Deepti Sharma क्या कमाल की परफॉर्मेंस हुई है जब से वेन्यू चेंज हुआ है, चिन्ना स्वामी से अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में जब से वुमेन आईपीएल शिफ्ट हुआ है तब से हर एक मैच में काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस बॉलिंग से हो रही है दीप्ति शर्मा की और बैटिंग से भी, तो मस्ट पिक और काफ़ी कमाल की पिक होने वाली है। कैथरीन ब्राइस की बात करें तो इंपॉर्टेंट पिक हो जाएगी, ट्रंप पिक भी इसको ले सकते हो, अच्छी प्लेयर है और हर एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस इनका अभी तक रहा है। तो Kathryn Bryce as a trump pick आप यूज कर सकते हो, लेकिन अभी फिलहाल मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, आगे देखूंगा बॉलिंग में कौन कौन से प्लेयर है, इसके बाद मैं देखूंगा किसको पिक कर सकते हो किसको ड्रॉप कर सकते हो। सोफी लेक्सटॉन आपको स्मॉल लीग के लिए must pick, T Kanabar small league के लिए मस्ट पिक है। इसके बाद अगर देखोगे तो कोई खास प्लेयर बॉलिंग सेक्शन में मुझे नहीं आ रहा, एक मेघना सिंह है जिसको आप पिक कर सकते हो, लेकिन सामने वाली टीम जो है थोड़ी सी मुझे स्ट्रॉन्ग लग रही है तो इसको ड्रॉप करके ही चलो। यूपी की तरफ से आप राजेश्वरी गायकवाड़ को पिक कर सकते हो, आराम से इसको पिक कर लेना। बाकी आपको ये टीम हो गई है complete. Captain Deepti Sharma, VC G Harris, अभी थोड़ा सेफ जा रहा हूँ मैं। स्मॉल लीग की बीस टीम कॉम्बिनेशन है ये, four member three member head to head के लिए और DREAM11 के लिए। कैप्टन के लिए दीप्ति शर्मा से बेस्ट चॉइस कोई नहीं मिलेगी आपको। अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो कैप्टन में तो जी हैरिस कैप्टन, वीसी दीप्ति शर्मा दे सकते हो, या सोफी लक्सटोन भी वीसी की एक अच्छी चॉइस हो सकती है। बाकी अगर आप देखो ये मेरी DREAM11 की टीम है, अगर आप चाहते हो सेवन फोर कम्बिनेशन में अगर आप खेलते हो तो वहाँ पर क्या टीम कम्बिनेशन रखोगे, तो एक बार वहाँ पर भी मैं बताता हूँ क्या कम्बिनेशन रहने वाली है। तो ऑलराउंडर सेक्शन से टीम मैकग्राथ को ड्रॉप करके बैटिंग में आप लिचफील्ड या आप चाहो तो एस सहरावत को पिक कर सकते हो, ये भी एक अच्छी ऑप्शन यूपी की तरफ से हो जाएगी आपके लिए। तो एस सहरावत आपको अपने टीम में रखना है। बाकी आपको जो है सारे प्लेयर सेम रहने वाले हैं, सारा सिलेक्शन सेम रहने वाला है। ये आपको सेवन फोर कम्बिनेशन है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको सेम इसमें रख देना है। ये आप कम्बिनेशन थोड़ा सा देख सकते हो, ये मेरी टीम कम्बिनेशन है सेवन फोर कम्बिनेशन के लिए, जहां पर आप लीग इलेवन विजन इलेवन जहां पर सेवन फोर कम्बिनेशन खेलते हो स्मॉल लीग में तो वो ये टीम यूज कर सकते हो। ट्रम्प पिक की बात करें तो ट्रम्प पिक कुछ आपको प्लेयर के बारे में मैं बता देता हूँ। तो प्लेयर जो ट्रम्प पिक होने वाली है आपको यहाँ पर आप देख सकते हो पी लिचफील्ड एक आपको ट्रम्प पिक काफ़ी अच्छी हो जाएगी जिसको आप जीएल में यूज कर सकते हो। इसके बाद अगर मैं बोलूँ एस सहरावत भी एक ट्रम्प पिक है। इसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन से अगर बात करें तो के ब्राइस और स्नेह राणा काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक होगी ग्रैंड लीग के लिए, जरूर ट्राई कर लेना इसको। और टीम मैकग्राथ को भी ग्रैंड लीग में एज ए कैप्टन ट्राई कर सकते हो। बाकी स्नेह राणा और के ब्राइस भी एक ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छी ऑप्शन आपके लिए हो सकती है। बॉलिंग की बात करें तो मेघना सिंह, जैसा कि इन्होंने दिल्ली के अगेंस्ट में परफॉर्मेंस किया था, चार विकेट निकाली थी, पहले बॉलिंग आती है तो मेघना सिंह को जरूर ट्राई करना। और यहाँ पर एक और प्लेयर है जी सुल्ताना, डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, स्पिन को काफ़ी सपोर्ट करता है ये पिच, तो जी सुल्ताना को भी ग्रैंड लीग के दो तीन टीम में आप ट्राई कर सकते हो। I hope ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करने के बाद Telegram से जुड़ जाओ, वहीं पर आपको इस मैच की final small league grand league final pitch report मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। I hope अच्छी लगी है वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट मैच।